हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सभी ठीक होंगी। मैं भी ठीक हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो जो गया था मेरा ससुराल का ही था और मेरी बड़ी ननद की विदाई का ब्लॉग था। और फ्रेंड्स, अब जो है बारी मेरी है और ससुराल से अब मेरी विदाई है। तो फ्रेंड्स, ये जो ब्लॉग है आठ नवंबर का है। तो आठ नवंबर का ये वीडियो है और आठ मतलब इसमें मेरा पूरा जो है जर्नी है घर से मतलब ससुराल से लेकर वापस हिमाचल तक। तो प्लीज़ ब्लॉग देखिएगा और पसंद आए तो लाइक करिएगा फ्रेंड्स मेरी, और जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर कर मुझे सपोर्ट करिएगा, मैं भी आपको सपोर्ट करूँगी।
बन गया बस मुझे रेडी होना और यहाँ देखिए बिदु भी रेडी हो चुकी है। बिदु हेलो कर दो। हेलो। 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 से सुंदर बच्ची है।
तो फ्रेंड्स चलिए अब मेरी विदाई की बारी है। ससुराल से मेरी कैसे विदाई होती है देखिएगा आप सभी। और बहुत ही मतलब जो है इमोशनल का पल है। आए थे बहुत सारी सारी खुशियों के साथ और थोड़ा सा मतलब दुख के साथ जो है जा रहे हैं और जाना भी ज़रूरी है क्योंकि जॉब है, नहीं छोड़ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं। और यहाँ मैं देखिए साड़ी वगैरह पहनकर रेडी हो चुकी हूँ, एकदम सिंपल से, क्योंकि मन नहीं था कि मतलब ज़्यादा मैं टिप टॉप करूँ। तो देख सकते हैं क्योंकि मुझे घूंघट में ही जाना है और घूंघट से ही मैं, घूंघट में ही मेरे को मतलब गाड़ी में बैठना है, फिर बाहर तो सफ़र है। तो फ्रेंड्स घर से हम फोर व्हीलर से जाएंगे। तो बस हस्बैंड गए हैं अभी बुलाने और मैं जो है रेडी हो रही हूँ और हो गई हूँ रेडी। क्या रेडी होना, बस साड़ी वगैरह डाल दी है मैंने और साड़ी के मैचिंग की चूड़ियाँ डाल ली है बस। और ये जो साड़ी है ना फ्रेंड्स, बेदू के बर्थडे, फर्स्ट बर्थडे की साड़ी, बड़ी प्यारी साड़ी है ये, हल्की भी है और प्यारी भी है और ग्रीन कलर की है, पर पता नहीं कैमरे में बार बार इसमें ना इसका जो है कलर अलग हो जा रहा है। आ, ये देखिए ऐसा हो जा रहा है ये, पर यह है ग्रीन साड़ी। तो चलिए, और अब यहाँ मेरा कमरा जो है पूरी तरह खाली हो गया है, देख सकते हैं आप। इतने दिन भरा भरा सा था, बेड वगैरह सारे बिस्तर वगैरह। तो फ्रेंड्स सारी चीज़ों को ना अच्छे से मतलब हटा के रख के जाना पड़ता है क्योंकि यहाँ कोई रहता नहीं है। पहले मेरी छोटी ननद होते थे तो वो सारी चीज़ों को समेट के ध्यान से रखते थे और वो मेरे रूम में ही रहते थे, छोटी ननद मेरी। तो अब वो भी चले गए, शादी हो गई तो अब कोई रहता ही नहीं है, तो इसलिए मुझे सारी चीज़ों को हटा कर रख के जाना पड़ता है क्योंकि कभी आ, साल में या डेढ़ साल में ऐसे ही आना होता है। तो इस बार हम डेढ़ साल के बाद आए थे और अब पता नहीं मैं कब आऊँगी, तो इसलिए सारी चीज़ों को सब अच्छे से करके रख के आना पड़ता है क्योंकि चीज़ बेड बिस्तर सब ऐसे ही रहेंगे तो फिर सफाई करने वाला भी तो कोई होना चाहिए ना। और एक फैमिली घर में होते हैं तो पहले ही ढेर सारा उनके अपने बच्चे हैं, उनका अपना भी काम है, तो नहीं हो पाता इतने सारे घरों की साफ़ सफाई। तो बस इसीलिए सारा कमरा एकदम खाली हो चुका है, सब चीज़ें मैं अच्छे से सेट कर चुकी हूँ, रख चुकी हूँ और अपना पैकिंग भी करके रेडी होकर, और यहाँ देखिए अब आ गया है निकलने की बारी। तो बस ये देखिए सारा सामान।
और फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा कर कर ही ना तीन चार बैग उधर से भी आए थे, तब हम हो गए थे और इधर से भी जा रहे हैं तो तीन चार बैग हो ही गए थे। तो फाइनली देखिए यहाँ पर अब इस गाड़ी आ गई है तो सब सामान रख देते हैं और सब सामान रखने के बाद जो है हम फिर अब निकलेंगे। तो शाम को निकले थे फ्रेंड्स हम, करीबन अभी बज रहे हैं पाँच बज रहे हैं शायद हाँ। और अभी हमारे यहाँ ना जब हम आए थे तब सर्दियाँ नहीं थी। जैसे कि मैंने अभी बताया आप सभी को कि ये आठ अक्टूबर आठ नवंबर का, अक्टूबर नहीं, सॉरी, नवंबर, आठ नवंबर का ये वीडियो है। तो सात या आठ नवंबर में खुद भी भूल गई हूँ, शायद आठ नवंबर का ये वीडियो है फ्रेंड्स। तो बस चलते हैं, निकलते हैं और यहाँ वही हो रहा है देखिए, विदाई की तैयारी, विदाई हो रही है। तो ये मेरी छोटी ननद है तो अभी ये रहेंगी क्योंकि बच्चे के साथ बार बार आना जाना नहीं होता है तो ये कुछ दिन अब रहेंगी। हमारे यहाँ पीड़िया होता है, पीड़िया लड़कियों का बहुत मतलब मायके में आना जाना और मायके का ही त्यौहार पीड़िया होता है तो वो मना के तब जाएँगी। तो बस यहाँ देखिए मेरी सासू माँ, इनके भी पैर छू लिए मैंने और अपने घर के देवता लोगों के भी पैर छू लिए मैंने। बड़ों का सबके आशीर्वाद हो गए, अब चलने की बारी है। ये देखिए बेदू ने गाड़ी देखी ना तो एकदम से परेशान थी कि चलो चलो चलते हैं। उसे क्या पता अभी आने के लिए भी खुश थी और जाने के लिए भी बहुत खुश है वो। तो यहाँ देखिए हस्बैंड जी ने उसे बिठा दिया और सामान रख रहे हैं और बस अब मैं भी जो है अब निकलूँगी। तो फ्रेंड्स सच्ची आना बहुत अच्छा लगता है और जाना कौन चाहेगा अपने मायके से या अपने ससुराल से। लेकिन फ्रेंड्स मजबूरी बहुत कुछ कराती है और मजबूरी है हम लोगों की कि हम जा रहे हैं दोबारा क्योंकि जॉब है काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं और यहाँ मम्मी निकल गए और मम्मी बहुत देर से रो रहे थे, मेरी सासू माँ बहुत रो रहे थे और इनको देखकर मेरा भी मन बहुत दुखी हुआ। और क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं अब। तो मम्मी आए थे बेदू को थोड़ा सा प्यार करने के लिए, पर वो पता नहीं ना अभी जैसे जाने को हुआ ना तो एकदम से वो ना बात भी नहीं कर रही किसी से, कह रही बस चलो, बस मम्मी पापा बस चलो। तो चलिए पैर वगैरह तो मैंने पहले ही छू लिए थे और अब चलते हैं, बैठ जाती हूँ मैं भी, काफ़ी लेट हो रहा है और शाम की हमारी देवरिया से गाड़ी थी करीबन आठ बजे। तो बस ये देखिए, जैसे कि मैंने अभी बताया था ना आप सभी को कि मम्मी बहुत रो रहे थे और मेरी छोटी ननद भी रो रहे थे और बच्चे भी सब रोने लगे। तो थोड़ा सा मतलब मन दुखी हो ही जाता है और हम निकल गए हैं फ्रेंड्स घर से। और ये मेरा आ, मतलब हमारा गांव का बाज़ार ही है तो मैंने जो है पर्दा थोड़ा सा रखा हुआ है। मेरे यहाँ मैं पहले भी बताई हूँ, मेरे यहाँ ससुराल में पर्दा चलता है, घूंघट में ही हम लोग बाहर आते जाते हैं। और घर में चाहे हम मर्जी जैसे रहें, घर बाहर तो हमें घूंघट में आना होता है। और फ्रेंड्स उसके बाद मेरा ना कोई मूड नहीं हुआ, मेरा मन भी मतलब थोड़ा सा दुखी था क्योंकि आ, बस क्या कहूँ।
हेलो बेदू। हेलो। हेलो वेदांती।
घर से निकलने के बाद हम देवरिया देवरिया में हम दो घंटे ठहरे और वहाँ से आठ बजे हमारी ट्रेन थी तो आठ बजे हमने वहाँ से ट्रेन ली तो हम आए लखनऊ।
हैं? क्या कर रहे हो आप? लेते हो?
और लखनऊ से जो है फ्रेंड्स हमारा जो है रिजर्वेशन था तो ये फाइनली हम लखनऊ में बैठ चुके हैं, लखनऊ से हम निकल रहे हैं।
लेते रहो वहीं।
तो थोड़ा सा क्लिप यहाँ हमने लिया था, थोड़ा सा मूड यहाँ मेरा ठीक हुआ था, फिर मैंने यहाँ से थोड़ा सा क्लिप ली हूँ जब हम लखनऊ अपना जो है मेन ट्रेन में बैठे हुए हैं। अब इस ट्रेन से हमारी पूरी रात भर की जर्नी है, अगले दिन हम जब भी पहुँचे।
तो बस यहाँ देखिए बेदू थोड़ा देर खेली और मस्ती की और उसके बाद ये जो है सो गई है। तो ये ऊपर का और नीचे का दोनों सीट हमारा था, तो बस मैं इसको नीचे लेकर सो गई हूँ क्योंकि बच्चे के साथ नीचे रहना ज़्यादा ही कंफर्टेबल रहता है और ऊपर हस्बैंड जी जो है चले जाएंगे, अभी तो वो फ़ोन देख रहे हैं। ये देखिए तो लेटे हैं फ्रेंड्स। और जैसे ही मतलब घर से घर तरफ तो हमारे इधर तो ठंडा नहीं था, लेकिन थोड़ा सा आगे आए ना तो बहुत मतलब सर्दी सी लगी, तो स्वेटर वगैरह मैंने भी पहन लिया और बेदू को भी मैंने जो है गर्म कपड़े पहना दिए। और उसके बाद फ्रेंड्स ये सीधे मॉर्निंग की क्लिप है और काफ़ी दूर चले आए हैं और बस मतलब अपने एरिए के आसपास आ चुके हैं, मतलब हिमाचल के आसपास आ चुके हैं फ्रेंड्स। सॉरी हिमाचल के आसपास नहीं, उत्तराखंड के आसपास हम आ चुके आ चुके हैं इस इस वक्त। करीबन अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े आठ। तो ब्रश वगैरह हमने कर लिया है और जो थोड़ा थोड़ा छोटा मोटा नाश्ता लाए थे वो भी हमारा हो चुका है। और उसके बाद फ्रेंड्स हमारी जो ट्रेन है वो दो घंटे की देरी से चल रही थी, तो जो है हम करीबन साढ़े ग्यारह बजे फ्रेंड्स लखनऊ से मुरादाबाद पहुंच चुके हैं। तो यहाँ देखिए यहीं तक का हमारा इस ट्रेन में सफ़र था, इसी ट्रेन से हम अभी उतरे हैं जस्ट साढ़े ग्यारह बजे हम उतरे हैं मुरादाबाद। तो ये है मुरादाबाद स्टेशन और अब यहाँ से हम निकलेंगे। तो अभी हस्बैंड ट्रेन के लिए आ, मतलब ट्रेन का पता करने गए हैं। तो एक बजे करीब हमें यहाँ से हरिद्वार के लिए ट्रेन थी। तो बस फ्रेंड्स यहाँ तक तो जर्नी बहुत अच्छी थी, उसके बाद हमारी हालत बहुत ख़राब हुई क्योंकि यहाँ तक हमारा रिजर्वेशन था। उसके बाद फिर वही धक्के वाला जो है सफ़र था मेरा। वहाँ से फिर हरिद्वार तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे, और हरिद्वार से फिर फ्रेंड्स हम लोग आए हैं टू व्हीलर से देहरादून। तो फिर तीन घंटे लगे हुए हरिद्वार से देहरादून के लिए तीन चार घंटे लग जाते हैं। फोर व्हीलर अच्छा ड्राइवर हो तो तीन घंटे में आ ही जाते हैं। तो तीन घंटे में हम आ गए थे। हम चार बजे, तीन बजे हम पहुंच गए थे हरिद्वार, और हरिद्वार से फिर हम चार बजे निकले थे, थोड़ा बहुत खाना पीना खा के थोड़ा सा रेस्ट करके, तो फोर व्हीलर से तो हम यहाँ देहरादून बस स्टैंड पहुँच गए थे शाम के छः बजे, छः बीस ऐसा ही कुछ टाइम हो रहा था अगले दिन। तो फ्रेंड्स फाइनली जो है जर्नी कंप्लीट हो गई। और देहरादून देख लीजिए, ये देहरादून बस स्टैंड उत्तराखंड है, ये उत्तराखंड में पड़ता है। और हमें जाना है अभी हिमाचल पोंटा। तो अभी यहाँ से भी हमें जो है एक घंटा लगेगा, एक डेढ़ घंटा बस से। लेकिन फ्रेंड्स अभी जो है मेरी हालत ऐसी नहीं थी कि अभी इससे आगे, और यहाँ आकर ये देखिए सर्दी का नज़ारा, सच्ची इतना परिवर्तन मिला ना मौसम में हमारे यहाँ से लेकर लखनऊ, और लखनऊ के बाद जो है सर्दियाँ थोड़ी सी महसूस हुई। और जब यहाँ हम आए हैं तो यहाँ तो बहुत ज़्यादा ठंड थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी। तो फ्रेंड्स हम फाइनली बस स्टैंड रुक गए थे रात को और नहीं आए हम, क्योंकि फिर हम यहाँ लेट पहुँचते तो फिर हमारे जो है थोड़ा सा इधर का रास्ता ठीक नहीं है, तो बस इसीलिए हम नहीं आए। और थक भी बहुत गए थे, दो दिन हो गए हमें कंटिन्यू जर्नी करते करते। तो बस रेस्ट कर लिया हमने, वहीं हम रात बिताए। और रात बिताने के बाद एकदम फ्रेश होकर सवेरे हम साढ़े पाँच बजे वहाँ से देहरादून से निकले थे। तो सवेरे सात बजे देखिए हम अपने कमरे पे पहुँच चुके हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली मैं आ चुकी हूँ और अब इसके आगे यहाँ के जो है यहाँ के ब्लॉग आएंगे और इस ब्लॉग को फुल सपोर्ट करिएगा, फुल वॉच करिएगा। मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ।